Hello everyone, welcome to English Magic Study IQ. आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं और इसे एक जो मॉडल्स हैं हमने इसका टॉपिक जो है वो कंप्लीट कर लिया है, तो इसकी रिवीजन जो है वो देखते हैं। फर्स्ट हमारे पास मैंने आपको मॉडल में स्टार्टिंग में ही बताया था कि इसमें एस ई एस का यूज़ नहीं होगा। और जो इसके अंदर दूसरी बात है हमारे पास क्या चीज़ है, I N G या जो है टू can to में, यानी कि टू का यूज़ जो है इनसे पहले नहीं होगा। रहेगा क्या इसमें, मॉडल्स में हमेशा वर्ब वन जो है वो यूज़फुल होगी। क्लियर है, इतनी की बातें आपको क्लियर होंगी। दूसरा पर्सन्स का, जैसे दे है, दे के साथ हम कैन यूज़ कर सकते हैं, ही के साथ भी कैन यूज़ कर सकते हैं, इनका कोई भी इफेक्ट जो है इसके ऊपर जो है वो, अ, नहीं पड़ेगा। यानी कि पर्सन्स का जो है आई, माई, मी, we, our, us, you, they, इनका, इनके फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन का कोई भी इफेक्ट जो है मॉडल्स पर जो है वो नहीं पड़ेगा, चाहे वो कैन है चाहे कुड है। कैसे, जैसे हम आई के साथ कैन यूज़ कर सकते हैं, ही के साथ भी कैन यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। Dash you tell me the time. तो क्या किया गया, एक पोलाइट रिक्वेस्ट की गई है। तो क्या गया, would, would you tell me the time, क्या चीज़ है, एक पोलाइट रिक्वेस्ट की गई है। ठीक है, एक रिक्वेस्ट डाली गई है, पोलाइटली जो है बात को कहा गया है। कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं वुड को, पोलाइट रिक्वेस्ट में यूज़ करते हैं, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए यूज़ करते हैं। और कहाँ पर यूज़ करते हैं, जब जो है हम चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करते हैं, जैसे अनफुलफिल्ड डिज़ायर है। अनफुलफिल्ड डिज़ायर में क्या होगा, जैसे आई के साथ वर आ गया या ही के साथ वर आ गया। अनफुलफिल्ड डिज़ायर में पास्ट हैबिट रिलेटेड वर्क है हमारे पास, कोई पास्ट हैबिट रिलेटेड वर्क हो गया, इम्प्रोबेबल कंडीशन हो गई है, या इनडायरेक्ट स्पीच में हम इसका यूज़ करते हैं वुड का। इनडायरेक्ट स्पीच में पोलाइट रिक्वेस्ट तो है ही है। ठीक है, प्रेफरेंस के लिए जैसे I would like to have, have coffee, I would like to have, uh, coffee, मैं कॉफ़ी लेना पसंद करूँगा, या I would rather starve than beg. ठीक है ना, एक प्रेफरेंस के लिए भी जो है हम, आ, वुड का यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है। तो dash you tell me the time, कि क्या जो है, uh, आप मुझे टाइम बताओगे, तो हमारे पास करेक्ट आंसर है वुड। कैन कहाँ यूज़ होता है, कैन होगा एबिलिटी के लिए यूज़, कैपेसिटी के लिए यूज़ होगा इसका। ठीक है, प्रोस्पेक्ट के लिए, संभावना के लिए, परमिशन के लिए यूज़ होगा। ठीक है, तो उनके लिए जो है हम जो है कैन का यूज़ जो है वो करेंगे। क्लियर है। यदि हम बात करें मे की, मे, मे कहाँ यूज होगा, जहाँ पर हमारे पास एक्सक्लेमेशन, एक्सक्लेमेशन क्या दिखाता है, ऑप्टेटिवनेस, विशिंग, जिसे आप कह सकते हो विश करते हो आप किसी चीज़ की, आप जो है विश करते हैं, या जो है, अ, किसी तरह से जो है, अ, ब्लेस करते हैं, उनके लिए जो है हम मे का यूज़ जो है वो, अ, इसके अंदर जो है वो करते हैं। क्लियर है। चलिए और भी जो है ऑपरेटिव में तो अच्छा हो ही जाता है, प्रोस्पेक्ट संभावना में दोनों का यूज़ होता है, कैन का भी और मे का भी। माइट जब हमारे पास लेस पॉसिबिलिटी होती है, बहुत कम संभावना होती है किसी काम को करने की, जैसे आपने कहा I might go, I am busy, I might go, कि मैं शायद जाऊंगा, या परहैप्स वर्ड वहाँ पर लगता है, तो हम जो है वहाँ पर माइट का यूज़ जो है वो करते हैं। तो करेक्ट आंसर है हमारे पास tell me the time, would you tell me the time. Clear है। नेक्स्ट देख लेते हैं, the candidates to appear for an interview.
क्या चीज़ है देखो, हमने क्या किया था टू के साथ, क्या था, ओट था, ओट टू था हमारे पास, या था यूज्ड टू। तो आप कहेंगे कि ऑप्शन में है नहीं, ना ही नन का ऑप्शन है। क्या बात है इसमें, जो टू है वो हम हैव के साथ भी यूज़ करते हैं और हैज़ के साथ भी। यदि कैंडिडेट होता तो हैज़ आ जाता, या ही होता he has हो जाता। तो इनके साथ भी जो है हम टू का यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है। तो हैज़ या हैव जो है यहाँ पर क्या आ जाएगा correct answer, have to appear for interview. Clear है। विल कहाँ यूज़ करते हैं हम, विल यूज़ करते हैं जब हम प्रेयर करते हैं, किसी चीज़ की प्रेयर करते हैं या किसी चीज़ को इनविटेशन देते हैं, किसी को इनविटेशन देते हैं, फ्यूचर की कोई कंडीशन रखते हैं, ठीक है, या हम वार्निंग देते हैं डिटर्मिनेशन करके, ठीक है, वहाँ पर हम विल का यूज़ जो है वो करते हैं। मस्ट का जब हमारे पास क्या होता है, कंपल्सन होती है किसी काम को करने की, प्रोहिबिशन होती है जब हम किसी चीज़ को जो है मनाही करते हैं, मजबूरी में करते हैं, मस्ट जो है हम जो है वहाँ पर जो है वो यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है। चलिए हैव का हो गया। सेल और विल जो है ये हमारे पास फ्यूचर के लिए यूज़ होते हैं, फ्यूचर की कंडीशनिंग करने के लिए जो है हमारे पास जो है ये, अ, यूज़ होते हैं। क्लियर है। चलिए तो हमारे पास आ गया the candidates have to appear for an interview. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, he dash hear because he is deaf. कहते कि वह है नेगेटिव, क्या चीज़ है इसमें, नेगेटिव क्या चीज़ है, एबिलिटी है, नेगेटिव एबिलिटी है उसकी। तो क्या आ गया, कैन आ गया। नेगेटिव एबिलिटी क्या चीज़ है, तो उसके लिए जो है हमारे पास कैन आ जाएगा। क्लियर है ना। नेगेटिव एबिलिटी के लिए कैन, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, जैसे I can do this, I can solve this sum, I can speak English, इन सभी के लिए जो हमारे पास एबिलिटीज़ हैं, कैपेसिटीज़ हैं, उनके लिए जो हम कैन का प्रोस्पेक्ट है, परमिशन है, उनके लिए जो है हम कैन का यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है। मे नोट नेगेटिव हमारा आ जाएगा, नेगेटिव प्रेयर के लिए हम यूज़ करते हैं, या नेगेटिव इन्विटेशन के लिए, नेगेटिव फ्यूचर एक्टिविटी के लिए हम इसका यूज़ जो है वो करेंगे, या नेगेटिव, अ, वार्निंग के लिए हम इसका यूज़ करेंगे। मस्ट नोट बहुत कम यूज़ करते हैं हम, लेकिन फिर भी जब इलेक्ट्रिसिटी की बात आती है कि you must not touch electricity, उसको नहीं टच करना चाहिए, you must not go to the, uh, you must not go to the ये रेलवे ट्रैक, रेलवे ट्रैक पर आपको नहीं जाना चाहिए, ऐसी सी कंडीशंस के लिए जो हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास, तो हमारे पास आ जाएगा he can not, he can not hear because he is deaf, वह सुन नहीं सकता क्योंकि डीफ है। चलिए the windows are very dirty, बहुत गंदी है विंडो, तो क्या करना चाहिए, यू क्लीन देम, बहुत ज़रूरी है, तो क्या है must, you must clean them, आपको उनको मस्टली बहुत ज़रूरी है उसके लिए कि आपको जो है उनको जो है क्लीन कर देना चाहिए। तो कहाँ कहाँ पर यूज होता है मस्ट, कंपल्सन के लिए, ठीक है, प्रोहिबिशन के लिए यूज़ होता है, ठीक है, डायर नेसेसिटी के लिए भी यूज होता है। डायर नेसेसिटी वही चीज़ है, कंपल्सन, कि बहुत ज़्यादा तीव्र, ठीक है, जब जो है हमारी इच्छा होती है किसी काम को करने की, तब जो है, ठीक है, किसी को हम प्रीच दे रहे हैं, उपदेश दे रहे हैं, डिटर्मिनेशन कर रहे हैं कि I must do it, मैं इसको ज़रूर करूँगा, ऐसी कंडीशंस के लिए, यानी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत के लिए जो है हम यूज़ करते हैं मस्ट का। मे के बारे में हमारा डिस्कस हो गया, प्रोस्पेक्ट के लिए, परमिशन के लिए, ऑप्टेटिव सेंटेंस जिसमें हम जो है एक्सक्लेमेशन लगाते हैं। कैन कहाँ पर यूज होगा, एबिलिटी के लिए यूज़ होता है हमारे पास, ठीक है, एबिलिटी चाहे पॉजिटिव है चाहे हमारे पास नेगेटिव है। उसके अलावा संभावना के लिए, प्रोस्पेक्ट के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए, ठीक है, तो उनके लिए जो हम इसका यूज़ करते हैं। माइट जो है हमारे पास सेम ही है, लेकिन मे के पास्ट में जो है, मे के पास्ट में जो है हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं, अलग से लेस पॉसिबिलिटी के लिए, बहुत कम संभावना के लिए लेस पॉसिबिलिटी कह सकते हो आप, रिमोट पॉसिबिलिटी कह सकते हो, दूर की संभावना जो है इसको कह सकते हैं। क्लियर है? तो राइट आंसर है windows are dirty, you must clean them. Next देख लेते हैं, अ टीचर बी पार इम्पार्शियल, निष्पक्ष होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए। तो टीचर को क्या होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा जरूरी है, मस्ट बी इम्पार्शियल, कि उसे जो है क्या होना चाहिए, इम्पार्शियल होना चाहिए। क्लियर है? सेल का हमने कर ही लिया फ्यूचर में। शुड कहाँ पर यूज होगा, एडवाइस के लिए, जब हम किसी को एडवाइस देते हैं, सलाह देते हैं किसी को, ठीक है, लिस्ट के साथ जब हम वार्निंग देते हैं किसी को अदरवाइज, ठीक है, तो वहाँ पर जो है हम शुड का यूज़ जो है वो यूज करते हैं। ज़्यादातर हम इसका यूज़ करते हैं एडवाइस के लिए, एडवाइस, एडवाइस के लिए यूज़ करते हैं। जब हम किसी को सलाह देना, सलाह देना की जब हम बात करते हैं, you should help the poor and needy, जब इस तरह के सेंटेंसेस जो है हमारे पास होते हैं, जब हम सलाह देते हैं किसी को, एडवाइस करते हैं, तो वहाँ पर जो है हम इसका यूज़ जो है करते हैं। जैसे you should take exercise daily, आपको एक्सरसाइज डेली करनी चाहिए, इन कंडीशंस में जो हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। कुड कहाँ यूज़ करते हैं, जब हम बैट लगाते हैं, कोई शर्त लगाते हैं, या हम कोई कंडीशन रखते हैं, किसी तरह की कोई कंडीशन जो है हमने रखी है, उसके लिए जो है हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। जैसे I could lift this box, I could lift, I could lift this box if I tried, कहते हैं यदि मैं ट्राइड करता तो इसको उठा लेता। तो ऐसी कंडीशन में हम कुड लगाते हैं। तो राइट आंसर क्या है, टीचर मस्ट बी इम्पार्शियल, कि उसे जो है इम्पार्शियल होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, he asked if he borrow my bicycle. पहली बात तो आस्कड आ गया, वर्ब टू हमारे पास आ गई है। It means क्या है कि कैन और मे, ये दो ऑप्शन तो आपके नहीं आने हैं, ठीक है, दो ऑप्शन हमारे पास बचते हैं। कुड कहाँ पर हम जो है यूज़ करते हैं, बैट के लिए यूज़ करते हैं या जो है कंडीशन के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या लगी हुई है condition, if he borrow my bicycle, यदि माँगता तो मैं जो है देता। क्लियर है? तो क्या हो गया हमारे पास, करेक्ट क्या हो गया, कुड.
ठीक है, if he could borrow my bicycle, clear है। माइट कहाँ पर लेस पॉसिबिलिटी के लिए लगता है, मे कहाँ पर लगता है, परमिशन के लिए लगता है, प्रोस्पेक्ट के लिए लगता है, कैन जो है हमारे पास एबिलिटी के लिए लगता है, ठीक है। यहाँ पर तो नहीं यूज हो सकती आस्क, यदि यहाँ आस्क होता, एस लगा होता, तब हम यहाँ इन दोनों में से सिलेक्ट करते, ये दो नेगेटिव हो जाते इसमें, क्लियर है। चलिए तो राइट आंसर है if he could. Next देख लेते हैं असिस्ट यू। अच्छा मैंने सेल का यूज़ आपको नहीं करवाया है, सेल का क्यों नहीं करवाया, क्योंकि वो आपका विल क्या वो ब्लिक में चलता है, आई वी के साथ हम लगाते हैं और फ्यूचर इवेंट के लिए लगता है सिर्फ, ठीक है। वो मैंने टेंसेज में आपको अच्छे से करवाया इसलिए यहाँ पे नहीं रखा उसको, ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में वहीं कराया है, क्लियर है। तो हमारे पास आता है सेल आई असिस्ट यू, ठीक है ना। ये क्या चीज़ है, क्या जो है इसका मतलब क्या है, क्या मैं आपकी सहायता करूँगा, ठीक है, क्या मैं आपकी सहायता करूंगा। विल की हमने बात की है, फ्यूचर एक्टिविटी के लिए, डिटर्मिनेशन के लिए, विलनेस के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। वुड जो है हमारे पास रैदर के साथ, वेदर के साथ यूज़ करते हैं, rather, weather, warning, rather weather का भी यूज़ होता है जब हम वार्निंग देते हैं या पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है। या आई, आई वर जो है हम लगाते हैं, ही वर लगाते हैं, वो इसी का एक पार्ट है, ठीक है। कैन जब हम एबिलिटी की बात करते हैं, चाहे वो नेगेटिव है पॉजिटिव है, कैपेसिटी की बात करते हैं, क्षमता की बात करते हैं, वहाँ पर प्रोस्पेक्ट संभावना की बात कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर हम इसका यूज़ जो है वो कैन का करते हैं। तो क्या हो गया, सेल आई असिस्ट यू, गा गे गी में जो है हम यूज़ करते हैं विल या सेल का, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, तो आई और वी के साथ जो है हमारे पास लगता है सेल, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, how does he say such thing about me, कहते कि उसने ऐसा क्यों कहा। जब हम जो है चीज़ों को आ, उसके अंदर लेते हैं, एक साहस के अंदर लेते हैं, साहस या हिम्मत के साथ जो है हम चीज़ों को करने की कोशिश करते हैं, उनके लिए हम इसका यूज़ करते हैं। तो आपको आइडिया लग ही गया है, तो क्या चीज़ है, dare. How dare he say such things about me, कैसी बातें उसने क्यों कही। डेयर साहस करना। नीड कहाँ लगता है, जब हमारे पास, हमारे पास किसी चीज़ की आवश्यकता होती है या नेगेटिव नेसेसिटी होती है, आवश्यकता नहीं होती है, आई नीड नॉट इट, जब हमारे पास इस तरह से होता है। मस्ट कंपल्सन के लिए लगता है या प्रोहिबिशन के लिए लगता है, ठीक है, ठीक है। और शुड कहाँ पर लगता है, जब हम किसी को एडवाइस करते हैं कि आपको ऐसा करना चाहिए। और मस्ट, अच्छा यदि इन दोनों को कंपैरिजन करें तो इसमें क्या सिंपल हम कहते हैं चाहिए, हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, इस तरह से। मस्ट में कंपल्सन होती है, मजबूरी होती है कि ये ज़रूरी करना चाहिए, ठीक है। तो वहाँ पर जो हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। जैसे a son must obey his father, कि उसको उसके ओबे जो है वो अपने फादर की करनी चाहिए, तो मस्ट वहाँ पर हमारा यूज़ होता है, क्लियर है। तो हमारे पास आ गया dare he say such things about me. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कहता कि ही वरी एनी मोर, कहते तुम्हें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत नहीं है, उसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे? क्लियर हो गया होगा आपको, नीड नोट का। जब हमारे पास किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, नेगेटिव नेसेसिटी है, उसके लिए हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। तो you need not worry अब एनी मोर, और ज़्यादा आपको वरी करने की आवश्यकता नहीं। डेयर नोट कहाँ पर? नेगेटिव साहस के लिए, जब हम जो है नेगेटिव जो है नहीं के साथ जो है नेगेटिव हिम्मत की बात करते हैं, नेगेटिव साहस की बात करते हैं, लैक ऑफ जो है हम इसको कह सकते हैं लैक ऑफ, ठीक है, जो लैक ऑफ डेयर हम इसको बोल सकते हैं कि उसकी कमी है, हमारे अंदर साहस की कमी है, उसके लिए यूज़ करते हैं। मस्ट नोट, जब हम किसी चीज़ को रोकने की कोशिश करते हैं, हम ज़रूरी दबाव देकर रोकते हैं। क्लियर है? तो राइट हो गया हमारा need not worry any more. Next देखते हैं, यू गिव अप स्मोकिंग, क्या कर रहा है वो? एडवाइस कर रहा है, एडवाइस जो है वो कर रहा है, उसको उसको सलाह दे रहा है। सलाह के लिए हम क्या यूज़ करते हैं कि आपको जो है ये छोड़ देनी चाहिए, तो उसके लिए क्या यूज़ होगा? सलाह दे रहा है तो should, you should give up smoking, smoking आपको त्याग देनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए। सलाह देने के लिए हम शुड का यूज़ करते हैं, ठीक है, लिस्ट के साथ करते हैं, वार्निंग देने के लिए करते हैं, तो उनके साथ जो हम इसका यूज़ जो है वो करते हैं। क्लियर है? तो कैन, कैन एबिलिटी के लिए हो गया हमारा, ये बैड कंडीशन के लिए यूज़ हो गया। कैन का पास्ट भी हम कुड को यूज़ करते हैं, ठीक है। और सेल जो है हम जब फ्यूचर इवेंट की बात करते हैं, फ्यूचर इवेंट की बात करते हैं तो वहाँ पर जो हम इसका यूज़ जो है वो सेल का जो है वो करते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर जो है हम यदि कॉमनली देखें तो रैदर वैदर के साथ हम वुड का यूज़ करते हैं, ठीक है। यदि जो है हमारे पास सेंटेंस में आता है वार्निंग आती है उसको, या पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं तो वुड का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी बातें, लिस्ट आता है तो हम जो है शुड का यूज़ करते हैं, तो ये जो है हम उसमें कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो you should give up smoking, क्या आपको त्याग देनी चाहिए। कल का क्वेश्चन देख लेते हैं। करेक्ट आंसर जो है आपका था you worry about what the other will say, तो क्या है? You need not worry about what the other will say. Clear है? तो क्या था? नीड नॉट, कि हमें जो आवश्यकता जो है वो नहीं है, दूसरों के बारे में टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। नेगेटिवनेस जो है यहाँ पर दिखाएगा, नकारात्मकता जो है वो यहाँ पर शो की गई है। क्लियर है? तो क्वेश्चन मैंने आज का नहीं रखा क्योंकि ये रिवीजन वीडियो था हमारा। तो जो है जो भी आपका स्कोर बना है आपका दस में से वन मानकर एक को आप चलें, वन क्वेश्चन एक के लिए, तो आप वो कमेंट कीजिए, देखते हैं किसका स्कोर जो है वो आता है। क्लियर है? तो ये था आज का सेशन आपके लिए। Thank you, thank you very much.